C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये है अध्याय आठ, राशियों की तुलना। आठ दशमलव पाँच, बिक्री कर या वैल्यू एडेड टैक्स यानी वैट या माल और सेवा कर यानी गुड्स एंड सर्विसेज़ टैक्स। अध्यापक ने कक्षा में एक बिल दिखाया, जिसमें निम्नलिखित शीर्षक लिखे हुए थे। इस बिल में सबसे ऊपर दो स्तंभ हैं, बिल संख्या और दिनांक। उसके बाद एक पंक्ति है जिस पर मेनू लिखा है। उसके बाद चार स्तंभ हैं, क्रम संख्या, वस्तु, मात्रा, दर और राशि। मात्रा के नीचे लिखा है बिल राशि जमा बिक्री कर, जो कि बराबर है पाँच प्रतिशत। वस्तु के नीचे लिखा है कुल योग। अध्यापिका कहती है, किसी वस्तु की बिक्री पर सेल्स टैक्स या एसटी सरकार द्वारा वसूला जाता है। यह दुकानदार द्वारा ग्राहक से लिया जाता है और सरकार को दिया जाता है, इसलिए यह हमेशा वस्तु के विक्रय मूल्य पर लगता है और बिल की राशि में जोड़ दिया जाता है। एक अन्य प्रकार का कर है जो वस्तु के मूल्य में वैल्यू एडेड टैक्स यानी वैल्यू एडेड कर या वैट के नाम से जुड़ता है। एक जुलाई 2017 से भारत सरकार ने जीएसटी लागू किया है, जो माल और सेवा कर का संक्षिप्त रूप है। यह कर माल की आपूर्ति या सेवा या दोनों पर लगाया जाता है। उदाहरण आठ, बिक्री कर ज्ञात करना। किसी दुकान पर एक जोड़ी रोलर स्केट्स या पहियों पर घूमने वाला जूता का मूल्य साढ़े चार सौ रुपये था। वसूले गए बिक्री कर की दर पाँच प्रतिशत थी। बिल की देय राशि ज्ञात कीजिए। पृष्ठ संख्या 133। हल। सौ रुपये पर भुगतान किया गया कर पाँच रुपये था। साढ़े चार सौ रुपये पर भुगतान किए जाने वाला कर होगा पाँच बटा सौ गुणा साढ़े चार सौ रुपये बराबर है बाईस दशमलव पाँच शून्य रुपये। बिल की देय राशि बराबर है क्रय मूल्य जमा बिक्री कर बराबर है साढ़े चार सौ रुपये जमा बाईस दशमलव पाँच शून्य रुपये बराबर है चार सौ बहत्तर दशमलव पाँच शून्य रुपये।
उदाहरण नौ, वैट यानी वैल्यू एडेड टैक्स वहीदा ने एक कूलर 10 प्रतिशत कर सहित तैंतीस सौ रुपये में खरीदा। वैट के जुड़ने से पहले का कूलर का मूल्य ज्ञात कीजिए। हल, मूल्य में वैट भी शामिल है, अतः 10 प्रतिशत वैट का अर्थ है कि यदि वैट रहित मूल्य सौ रुपये है तो वैट सहित मूल्य एक सौ दस रुपये है। अब यदि वैट सहित मूल्य एक सौ दस रुपये है तो वास्तविक मूल्य सौ रुपये है। अतः जब कर सहित मूल्य तीन हजार तीन सौ रुपये है तो वास्तविक मूल्य बराबर है सौ बटा एक सौ दस गुणा तीन हजार तीन सौ रुपये बराबर है तीन हजार रुपये। उदाहरण दस, सलीम ने एक वस्तु सात सौ चौरासी रुपये में खरीदी, जिसमें बारह प्रतिशत जीएसटी सम्मिलित था। जीएसटी जोड़ने से पहले वस्तु का मूल्य क्या था? हल, मान लीजिए कि वस्तु का प्रारंभिक मूल्य सौ रुपये है, जीएसटी बराबर है बारह प्रतिशत, जीएसटी सम्मिलित करने पर मूल्य बराबर है सौ जमा बारह रुपये बराबर है एक सौ बारह रुपये। जब बिक्री मूल्य एक सौ बारह रुपये है तो प्रारंभिक मूल्य बराबर है सौ रुपये। अतः जब विक्रय मूल्य सात सौ चौरासी रुपये है तो प्रारंभिक मूल्य बराबर है सौ बटा एक सौ बारह गुणा सात सौ चौरासी रुपये बराबर है सात सौ रुपये। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। एक, किसी संख्या को दुगना करने पर उस संख्या में सौ प्रतिशत वृद्धि होती है। यदि हम उस संख्या को आधा कर दें तो कितना प्रतिशत ह्रास होगा? दो, चौबीस सौ रुपये की तुलना में दो हजार रुपये कितना प्रतिशत कम है? क्या यह प्रतिशत उतना ही है जितना दो हजार रुपये की तुलना में चौबीस सौ रुपये अधिक है? प्रश्नावली आठ दशमलव दो। एक, एक व्यक्ति के वेतन में दस प्रतिशत वृद्धि होती है। यदि उसका नया वेतन एक लाख चौवन हजार रुपये है तो उसका मूल वेतन ज्ञात कीजिए। दो, रविवार को 845 व्यक्ति चिड़ियाघर गए। सोमवार को केवल एक सौ उनहत्तर व्यक्ति गए। चिड़ियाघर की सैर करने वाले व्यक्तियों की संख्या में सोमवार को कितने प्रतिशत कमी हुई? तीन, एक दुकानदार चौबीस सौ रुपये में अस्सी वस्तुएँ खरीदता है और उन्हें सोलह प्रतिशत लाभ पर बेचता है। एक वस्तु का विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए।
चार, एक वस्तु का मूल्य पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये था। साढ़े चार सौ रुपये इसकी मरम्मत पर खर्च किए गए थे। यदि उसे पंद्रह प्रतिशत लाभ पर बेचा जाता है तो उसका विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। पृष्ठ संख्या एक सौ चौंतीस। पाँच, एक वीसीआर और टीवी में से प्रत्येक को आठ हज़ार रुपये में खरीदा गया। दुकानदार को वीसीआर पर चार प्रतिशत हानि और टीवी पर आठ प्रतिशत लाभ हुआ। इस पूरे लेन देन में लाभ अथवा हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। छह, सेल के दौरान एक दुकान सभी वस्तुओं के अंकित मूल्य पर 10 प्रतिशत बट्टा देती है। एक हजार चार सौ पचास रुपये अंकित मूल्य वाला एक जीन्स और दो कमीजें, जिनमें से प्रत्येक का अंकित मूल्य साढ़े आठ सौ रुपये है, को खरीदने के लिए किसी ग्राहक को कितना भुगतान करना पड़ेगा। सात, एक दूध वाले ने अपनी दो भैंसों को बीस हजार रुपये प्रति भैंस की दर से बेचा। एक भैंस पर उसे पाँच प्रतिशत लाभ हुआ और दूसरी पर उसे दस प्रतिशत हानि हुई। इस सौदे में उसका कुल लाभ अथवा हानि ज्ञात कीजिए। संकेत, पहले प्रत्येक का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। आठ, एक टेलीविजन का मूल्य तेरह हजार रुपये है। इस पर बारह प्रतिशत की दर से बिक्री कर वसूला जाता है। यदि विनोद इस टेलीविजन को खरीदता है तो उसके द्वारा भुगतान की जाने वाली राशि ज्ञात कीजिए। नौ, अरुण एक जोड़ी स्केट्स यानी पहिएदार जूते किसी सेल से खरीद कर लाया, जिस पर दिए गए बट्टे की दर 20 प्रतिशत थी। यदि उसके द्वारा भुगतान की गई राशि सोलह सौ रुपये है तो अंकित मूल्य ज्ञात कीजिए। दस, मैंने एक हेयर ड्रायर आठ प्रतिशत वैट सहित चौवन सौ रुपये में खरीदा। वैट को जोड़ने से पहले का उसका मूल्य ज्ञात कीजिए। ग्यारह, कोई वस्तु अठारह प्रतिशत जीएसटी सम्मिलित करने के बाद एक हजार दो सौ उनतालीस रुपये में खरीदी गई। जीएसटी जोड़ने से पहले का उस वस्तु का मूल्य ज्ञात कीजिए। आठ दशमलव छह, चक्रवृद्धि ब्याज। शायद आपको इस प्रकार के कथन मिले होंगे। बैंक में एफडी यानी सावधि जमा पर एक वर्ष का ब्याज नौ प्रतिशत वार्षिक की दर से या बचत खाते पर ब्याज की दर पाँच प्रतिशत वार्षिक।
एक लड़की कहती है, बैंक अथवा डाकघर जैसी संस्थाओं के पास जमा किए गए धन पर इन संस्थाओं द्वारा भुगतान किया गया अतिरिक्त धन ब्याज कहलाता है। जब व्यक्ति धन उधार देता है तो उनके द्वारा भी ब्याज का भुगतान किया जाता है। हम साधारण ब्याज का परिकलन करना पहले से ही जानते हैं। उदाहरण दस दस हजार रुपए की राशि पंद्रह प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर पर दो वर्ष के लिए उधार ली जाती है। इस राशि पर साधारण ब्याज और दो वर्ष के अंत में भुगतान की जाने वाली राशि ज्ञात कीजिए। हल, सौ रुपए पर एक वर्ष के लिए देय ब्याज पंद्रह रुपए है, इसलिए दस हजार का एक वर्ष का ब्याज बराबर है पंद्रह बटा सौ गुणा दस हजार बराबर है पंद्रह सौ रुपए। दो वर्ष का ब्याज बराबर है पंद्रह सौ रुपए गुणा दो बराबर है तीन हजार रुपए। पृष्ठ संख्या 135। दो वर्ष के अंत में भुगतान की जाने वाली राशि बराबर है मूलधन जमा ब्याज बराबर है दस हजार रुपए जमा तीन हजार रुपए बराबर है तेरह हजार रुपए। प्रयास कीजिए। पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से पंद्रह हजार रुपए का दो वर्ष के अंत में ब्याज और भुगतान की जाने वाली कुल राशि ज्ञात कीजिए। एक लड़का कहता है, मेरे पिताजी ने कुछ धन तीन वर्ष के लिए डाकघर में जमा कर रखा है। प्रत्येक वर्ष धन की वृद्धि पिछले वर्ष की तुलना में अधिक होती है। लड़की कहती है, हमारे पास बैंक में कुछ धन है। प्रतिवर्ष कुछ ब्याज इस धन में जुड़ जाता है, जिसे पासबुक में दर्शाया जाता है। जुड़ने वाला यह ब्याज हर वर्ष एक समान नहीं है, प्रत्येक वर्ष इसमें वृद्धि होती है। अध्यापिका कहती है, सामान्यतः लिया जाने वाला अथवा भुगतान किए जाने वाला ब्याज कभी साधारण नहीं होता है। ब्याज का परिकलन पिछले वर्ष की राशि पर किया जाता है। इसे ब्याज का संयोजन अथवा चक्रवृद्धि ब्याज यानी सीआई कहा जाता है। आइए हम एक उदाहरण पर चर्चा करते हैं और प्रत्येक वर्ष का अलग-अलग ब्याज ज्ञात करते हैं। प्रत्येक वर्ष हमारी जमा राशि अथवा मूलधन परिवर्तित होता है।
चक्रवृद्धि ब्याज का परिकलन। आठ प्रतिशत ब्याज की दर से हिना दो वर्ष के लिए बीस हज़ार रुपये उधार लेती है, जबकि ब्याज वार्षिक संयोजित होता है। दो वर्ष के अंत में चक्रवृद्धि ब्याज एवं उसके द्वारा भुगतान की जाने वाली राशि ज्ञात कीजिए। असलम ने अध्यापक से पूछा कि क्या इसका अर्थ यह है कि उन्हें प्रत्येक वर्ष का ब्याज अलग-अलग ज्ञात करना चाहिए? अध्यापक ने कहा हाँ, और उसे निम्नलिखित चरणों का उपयोग करने के लिए सुझाव दिया। एक एक वर्ष का साधारण ब्याज ज्ञात कीजिए। मान लीजिए प्रथम वर्ष का मूलधन P1 है। यहाँ P1 बराबर है बीस हज़ार रुपये, एस I एक बराबर है आठ प्रतिशत वार्षिक दर से प्रथम वर्ष का साधारण ब्याज बराबर है बीस हज़ार गुणा आठ बटा सौ रुपये बराबर है सोलह सौ रुपये। दो, तत्पश्चात भुगतान की जाने वाली अथवा प्राप्त की जाने वाली राशि ज्ञात कीजिए। यह दूसरे वर्ष के लिए मूलधन बन जाता है। प्रथम वर्ष के अंत में राशि बराबर है पी एक जमा एस I एक बराबर है बीस हज़ार रुपये जमा सोलह सौ रुपये बराबर है इक्कीस हज़ार छः सौ रुपये बराबर है पी टू जो कि दूसरे वर्ष का मूलधन है। पृष्ठ संख्या 136 तीन। इस राशि पर दूसरे वर्ष का ब्याज ज्ञात कीजिए। एस I दो बराबर है आठ प्रतिशत वार्षिक दर से दूसरे वर्ष का साधारण ब्याज बराबर है इक्कीस हज़ार छः सौ गुणा आठ बटा सौ रुपये बराबर है एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस रुपये। चार, दूसरे वर्ष के अंत में भुगतान की जाने वाली अथवा प्राप्त की जाने वाली राशि ज्ञात कीजिए। दूसरे वर्ष के अंत में राशि बराबर है पी दो जमा एस I दो बराबर है इक्कीस हज़ार छः सौ रुपये जमा एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस रुपये बराबर है तेईस हज़ार तीन सौ अट्ठाईस रुपये। कुल देय ब्याज बराबर है सोलह सौ रुपये जमा एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस रुपये बराबर है तीन हज़ार तीन सौ अट्ठाईस रुपये।
रीता ने पूछा कि क्या ब्याज की राशि साधारण ब्याज के लिए भिन्न होगी? अध्यापक ने उसे दो वर्ष का साधारण ब्याज निकालने के लिए और स्वयं अंतर महसूस करने के लिए सुझाव दिया। दो वर्ष का साधारण ब्याज बराबर है बीस हज़ार गुणा आठ गुणा दो बटा सौ रुपये बराबर है तीन हज़ार दो सौ रुपये। रीता ने कहा कि चक्रवृद्धि ब्याज के कारण हिना को एक सौ अट्ठाईस रुपये का अधिक भुगतान करना पड़ेगा। आइए अब हम साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज में अंतर देखते हैं। सौ रुपये से शुरू करते हैं। चार्ट को पूरा करने का प्रयास कीजिए। यहाँ पर एक सारणी बनी है। सारणी में चार स्तंभ हैं। पहले दो स्तंभों का शीर्षक नहीं दिया गया। तीसरे स्तंभ का शीर्षक है साधारण ब्याज के अंतर्गत। चौथे का शीर्षक है चक्रवृद्धि ब्याज के अंतर्गत। पंक्ति एक, प्रथम वर्ष। मूलधन 10 प्रतिशत की दर से ब्याज वर्ष के अंत में राशि। साधारण सौ रुपये जमा दस रुपये बराबर है एक सौ दस। चक्रवृद्धि सौ रुपये जमा दस रुपये बराबर है एक सौ दस। पंक्ति दो, द्वितीय वर्ष, मूलधन दस प्रतिशत की दर से ब्याज वर्ष के अंत में राशि। साधारण सौ रुपये जमा दस रुपये बराबर है एक सौ दस रुपये जमा दस रुपये बराबर है एक सौ बीस रुपये। चक्रवृद्धि एक सौ दस रुपये जमा ग्यारह रुपये बराबर है एक सौ इक्कीस रुपये। पंक्ति तीन, तृतीय वर्ष, मूलधन दस प्रतिशत की दर से ब्याज वर्ष के अंत में राशि। साधारण सौ रुपये जमा दस रुपये, एक सौ बीस रुपये जमा दस रुपये बराबर है एक सौ तीस रुपये। चक्रवृद्धि एक सौ इक्कीस रुपये जमा बारह दशमलव एक शून्य रुपये, एक सौ तैंतीस दशमलव एक शून्य रुपये। इसका अर्थ यह हुआ कि आप इस समय तक जमा ब्याज पर ब्याज देते हैं। ध्यान दीजिए कि तीन वर्ष में साधारण ब्याज से प्राप्त ब्याज बराबर है रुपये 130 घटा सौ बराबर है तीस। चक्रवृद्धि ब्याज से प्राप्त ब्याज एक सौ तैंतीस दशमलव एक शून्य घटा सौ रुपये बराबर है तैंतीस दशमलव एक शून्य रुपये।
पृष्ठ संख्या एक सौ सैंतीस। यह भी ध्यान दीजिए कि साधारण ब्याज के अंतर्गत प्रत्येक वर्ष मूलधन समान रहता है, जबकि चक्रवृद्धि ब्याज के अंतर्गत यह प्रत्येक वर्ष के बाद बदलता जाता है। आठ दशमलव सात चक्रवृद्धि ब्याज के लिए सूत्र का निगमन करना। जुबेदा ने अपने अध्यापक से पूछा, क्या चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करने की कोई सरल विधि है? अध्यापक ने कहा, चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करने की एक संक्षिप्त विधि है। आइए इसे ज्ञात करने का प्रयास करते हैं। मान लीजिए आर प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से मूलधन पी एक पर ब्याज वार्षिक संयोजित होता है। मान लीजिए पी एक बराबर है पांच हजार रुपए और आर बराबर है पांच वार्षिक। तब उपर्युक्त चरणों की सहायता से एक एस आई एक बराबर है रुपए पांच हजार गुणा पांच गुणा एक बटा सौ अथवा एस आई एक बराबर है रुपए पी एक गुणा आर गुणा एक बटा सौ। इसलिए ए एक बराबर है पांच हजार जमा रुपए पांच हजार गुणा पांच गुणा एक बटा सौ अथवा ए एक बराबर है पी एक जमा एस एक बराबर है पी एक जमा पी एक आर बटा सौ बराबर है पांच हजार कोष्ठक में एक जमा पांच बटा सौ बराबर है रुपए पी दो बराबर है पी एक कोष्ठक में एक जमा आर बटा सौ बराबर है पी दो। दो एस आई दो बराबर है पांच हजार कोष्ठक में एक जमा पांच बटा सौ गुणा रुपए पांच गुणा एक बटा सौ अथवा एस आई दो बराबर है पी दो गुणा आर गुणा एक बटा सौ बराबर है रुपए पांच हजार गुणा पांच बटा सौ कोष्ठक में एक जमा पांच बटा सौ बराबर है पी एक कोष्ठक में एक जमा आर बटा सौ गुणा आर बटा सौ बराबर है पी एक आर बटा सौ कोष्ठक में एक जमा आर बटा सौ। ए टू बराबर है पांच हजार कोष्ठक में एक जमा पांच बटा सौ जमा रुपए पांच हजार गुणा पांच बटा सौ कोष्ठक में एक जमा पांच बटा सौ।
बराबर है पाँच हज़ार कोष्ठक में एक जमा पाँच बटा सौ, कोष्ठक में एक जमा पाँच बटा सौ बराबर है रुपए पाँच हज़ार कोष्ठक में एक जमा पाँच बटा सौ वर्ग बराबर है पी तीन, ए दो बराबर है पी दो जमा एस आई दो बराबर है पी एक कोष्ठक में एक जमा आर बटा सौ जमा पी एक आर बटा सौ कोष्ठक में एक जमा आर बटा सौ बराबर है पी एक कोष्ठक में एक जमा आर बटा सौ कोष्ठक में एक जमा आर बटा सौ बराबर है पी एक कोष्ठक में एक जमा आर बटा सौ का वर्ग बराबर है पी तीन। इसी प्रकार आगे बढ़ते हुए एन वर्ष के लिए अंत में कुल राशि ए एन बराबर है पी एक कोष्ठक में एक जमा आर बटा सौ की घात एन होगी। पृष्ठ संख्या 138 अथवा हम कह सकते हैं कि ए बराबर है पी कोष्ठक में एक जमा आर बटा सौ की घात एन। जुबेदा ने कहा, लेकिन इसका उपयोग करते हुए हम केवल एन वर्ष के अंत में देय कुल राशि का सूत्र प्राप्त कर सकते हैं, ना कि चक्रवृद्धि ब्याज का सूत्र। अरुणा ने तुरंत कहा कि हम जानते हैं, चक्रवृद्धि ब्याज बराबर है कुल राशि घटा मूलधन, अर्थात सी आई बराबर है ए घटा पी, इसलिए हम चक्रवृद्धि ब्याज भी आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। उदाहरण ग्यारह, बारह हजार छह सौ रुपये का दो वर्ष के लिए दस प्रतिशत वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए, जबकि ब्याज वार्षिक संयोजित होता है। हल हमें प्राप्त है ए बराबर है पी कोष्ठक में एक जमा आर बटा सौ की घात एन। यहाँ मूलधन पी बराबर है बारह हजार छह सौ रुपये, दर आर बराबर है दस रुपये, वर्षों की संख्या यानी एन बराबर है दो ए बराबर है बारह हजार छह सौ रुपये, एक जमा दस बटा सौ की घात दो बराबर है बारह हजार छह सौ रुपये, ग्यारह बटा दस की घात दो बराबर है बारह हजार छह सौ रुपये गुणा ग्यारह बटा दस गुणा ग्यारह बटा दस बराबर है पंद्रह हजार दो सौ छियालीस रुपये। चक्रवृद्धि ब्याज यानी सी आई बराबर है एक घटा पी यानी पंद्रह हजार दो सौ छियालीस रुपये घटा बारह हजार छह सौ रुपये बराबर है दो हजार छह सौ छियालीस रुपये।
प्रयास कीजिए। एक, आठ हज़ार रुपये का दो वर्ष के लिए पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए यदि ब्याज वार्षिक संयोजित होता है। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर, आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक, बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक, शानू मुक्सीम, निर्माण सहयोग, रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण, विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.